जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दो महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। सबसे पहली जानकारी है एक लेटर। भारत सरकार का एक लेटर दिखाया जा रहा है जिसमें बताया जा रहा है कि जो पूर्व सैनिक है उनको टोल टैक्स माफ है। तो क्या इस लेटर के आधार पे आपका टोल टैक्स माफ होगा जितने भी पूर्व सैनिक हैं? इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। एक और जानकारी मैं आपको दूंगा। सोशल मीडिया पे एक खबर आ रही है, कुछ खबरें आ रही हैं कि OROP3 pension table आपको 10 अगस्त के आसपास मिल सकती है। कुछ सोर्सेस से खबर आ रही है। और दोस्तों इसमें एक और चीज बताई जा रही है कि जो आपकी अगस्त की पेंशन है वो OROP3 के अनुसार आएगी। अगस्त की जो पेंशन है इसकी भी जानकारी मैं आपको आगे दूंगा। तो दोस्तों ये दोनों जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें ताकि जो मेरे videos हैं वो आप कंटिन्यू देख पाएं और जो उसके नोटिफिकेशन है वीडियो के वो भी आपको मिलते रहे। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत भूलें, जिसका नाम है Rakshit khanna। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों एक लेटर दिखाया जा रहा है जिसके बेस पर बताया जा रहा है एक्सेम्पशन फ्रॉम टोल टैक्स, और इसमें एक लाइन लिखी हुई है, defence पर्सनल और ex serviceman and their families are exempted from paying tax on production of I card. यानी आप अपना आई कार्ड दिखाकर टोल टैक्स से आप छुटकारा पा सकते हैं अगर आप टोल से गुजरते हैं। दोस्तों जितने भी पूर्व सैनिक या पेंशनर्स हैं उनके लिए टोल टैक्स माफ नहीं है, एग्जेम्प्टेड नहीं है। अगर आप टोल से गुजरते हैं तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, भले ही आप अपना कार्ड दिखाते हैं, आई कार्ड दिखाते हैं। सिर्फ छूट उन्हीं को है जो सर्विंग में है, जो जवान है, जो जॉब कर रहे हैं। लेकिन कई बार जो टोल टैक्स पे बैठे कर्मचारी हैं वो आपसे सही व्यवहार नहीं करते हैं, आपको बुला भरा कहते हैं, आपसे पैसा वसूलते हैं मनमर्जी तरीके से। ये गलत है। लेकिन पूर्व सैनिकों के लिए टोल टैक्स माफ नहीं है, ये मैं आपको पहले भी बताया था। तो अगर आप ये लेटर दिखाते हैं या फिर अपना आई कार्ड दिखाते हैं तब भी आपसे पैसे वसूले जाएंगे, आपको पैसे देने पड़ेंगे अगर आप टोल से गुजरते हैं। अगर कोई सर्विंग है, जवान है, जो जॉब कर रहा है, उसको छूट मिल सकती है, उसे छूट है। जितने भी पूर्व सैनिक हैं या फिर उनकी फैमिली है उनको छूट नहीं है। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। फिर दोस्तों एक खबर आई थी जिसमें बताया जा रहा है कि OROP3 की जो pension table है वो आपको 10 अगस्त के आसपास मिलेगी। जो यहां पे बता रखा है वो यही बता रखा है कि पहले मोदी जी ने OROP3 को ग्रांट किया, अप्रूव किया कि आप इस पे काम करना शुरू करिए। उसके बाद दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ defence ने CGDA को आदेश दिए pension table बनाने के लिए, और उसकी जो टेबल प्रिपरेशन का काम है वो भी लगभग खत्म होने वाला है। फिर दोस्तों लोकसभा में यह प्रश्न उठा कि OROP 3 पर क्या काम चल रहा है, क्या अप्रूवल मिली, तो दोस्तों रक्षा राज्य मंत्री जी ने भी यही कहा था कि OROP 3 पर अप्रूवल मिली है। अब दोस्तों जो यहाँ पे पैरा लिखा हुआ है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा हुआ है? रक्षा राज्य मंत्री श्री संजय सेठ ने इन सभी सवालों का जवाब देते हुए बताया कि कैबिनेट ने 1 जुलाई 2024 से OROP 3 pension भुगतान को मंजूरी दे दी है और जुलाई से इसका बेनिफिट दिया जाएगा। OROP 3 pension table 10 अगस्त तक तैयार कर ली जाएगी। जी हाँ दोस्तों, एक ये छोटी सी खुशखबरी बताई जा रही है सोशल मीडिया के माध्यम से कि जो आपकी OROP 3 pension table है वो 10 अगस्त तक तैयार कर ली जाएगी और जल्दी सभी के सामने पेश की जाएगी। यानी 10 अगस्त तक यह बताया जा रहा है कि ये टेबल्स का काम, प्रिपरेशन का काम सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा और इसी के आसपास आपको टेबल देखने को मिलेगी 10 अगस्त के आसपास। फिर क्या लिखा है, अगस्त की pension OROP 3 के हिसाब से दी जाएगी, साथ ही जुलाई का एरियर भी दिया जाएगा। यह भी बताया जा रहा है कि जो आपकी अगस्त की पेंशन आएगी उसमें आपको OROP 3 की पेंशन मिलेगी। दोस्तों अगर OROP 3 pension table 20 अगस्त से पहले पहले दे दी जाती है, 20 अगस्त से पहले पहले, तो दोस्तों ये संभावित हो सकता है कि OROP 3 की पेंशन आपको अगस्त में मिल जाए, अगस्त की पेंशन में। बस देखने वाली ये बात है कि जो टेबल्स है वो कब तक CGDA जारी कर देता है। अगर टेबल जल्दी जारी कर देता है 20 अगस्त से पहले पहले और उसी के बाद फिर और भी फॉर्मेलिटी पूरी हो जाती है, तो फिर आपको OROP 3 pension अगस्त की पेंशन में मिल सकती है। और दोस्तों जो एक महीने का एरियर है वो भी बताया जा रहा है कि अगस्त में ही दिया जाएगा। जुलाई का जो आपका एक महीने का एरियर बनता है वो भी आपको बताया जा रहा है कि अगस्त में दिया जाएगा। दोस्तों अगर ऐसा होता है तो ये बहुत अच्छी बात है। फिर दोस्तों एक और खबर आई थी, ये किसी ने एडिट कर रखा है, जैसे पेपर में कोई कंप्यूटराइज के थ्रू एडिट करता है उस तरीके से दोस्तों ये एडिट कर रखा है और बताया जा रहा है कि OROP 3 10 अगस्त को मिलेगी pcda द्वारा, CGDA द्वारा 10 अगस्त के आसपास। OROP 3 पर आखिरकार मिल गई बड़ी खुशखबरी, 10 अगस्त को PCTV जो है यहाँ पर टेबल, यानी उन्होंने बताया कि 10 अगस्त के आसपास आपको टेबल्स देखने को मिल सकती है। हालांकि ये एडिटेड news है, इसे एडिट कर रखा है, इस वाली news को, इस वाली news को एडिट कर रखा है और जो ये वाली ये खबर है ये बाकी में छाप रखी है किसी ने। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो मैंने आपको समझाई। इन खबरों के मुताबिक अगर जल्दी आपको OROP 3 pension table मिल जाती है 10 अगस्त के आसपास या फिर 15 अगस्त के आसपास, यानी 20 से पहले पहले, हो सकता है कि अगस्त की जो पेंशन मिले आपको वो OROP 3 के अनुसार मिले, बढ़ी हुई पेंशन के हिसाब से। लेकिन देखने वाली ये बात है कि जितनी भी टेबल्स का काम है और लेटर का काम है ये कितनी जल्दी होता है, उसी के हिसाब से फिर pcda इस पर काम कर पाएगा। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई है। I hope सारी जानकारी आप अच्छे से समझ होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसका नाम है Rakshit khanna। Thank you so much.